जमात नौमी कहानी कलू सन उन्निसो चत्ती दा जिकर है उस साल लेखक ने जिस नावल दी रचना दिमाग विच रची सी उस दा नासी कागतां दी बेडी ते जदों इस नौ लिखन लई लेखक नौ पहाड ते जान दी लोड जापी ता दिल गोतियां विच पैगया लेखक दा खीसा एत की इजाजित नहीं दे रहा सी सो लेखक ने मन मार के कारविच ही इस नौ लिखना शुरू कर दिता पर अंबांडी पोख अंबाकडिया नाल कित्थों दूर हो सकती सी अखीर किसे तरां ओखा सुखाला होके थोड़ी जही रकमदा परबंद कर ही लिया ते 6 जुलाई 1936 लेखक तरमशाला जान लई पठान कोड़तों गड़ी चड़िया लेखक कई सालातों अपर तरमशाला दे एक रमनीक था मेकलोट गंज देरा करदा हुंदा सी पर एटकी बटगवे दा वजन कुझ हौला वेखके लेखक ने मकान दा किराया बचालेया ते कोट वाली बजार विच एक रामगडिया दोस्त पास जा उत्तरेया उसदा कार एक गुम नाम जेहे महले वेच सी जित्थे बहुत एकार पंजाबिया दे ते कुझ थोड़े जेहे दिल्ली वाले बाणिया दे सन लेखक दा मित्तर अपने छोटे जेहे मकान वेच सवालाख ही सी जेडा दिन चड़दे पका खाके कामते चला जान्दा ते शाम पर्त दा इत्थे मेकलोड गंज वर्गी नाता एकांत सी ते ना ही कोई सिनरी उन्ज मौसम सोना ते लेखक दी सेहत वी काभी चंगी सी जिस करके लिखन वेच चंगा सुर्ताल जोड़ गया पर उस दे रस्ते विच एक ऐसी दिक्कत आपैदा होई जिस्दा कोई वी इलाज नहीं सी दिस्दा एक मुटे आर जही जमादार नी रोज ही दो विले मुहले विच आतम कदी ते जिन्नाचिर्व मौजूद रहिं दी ना उस दी ते ना ही मुहले वालियां ते वालिया दी जबान मुवेच टेक दी कदी एक नाल कदी दूजे नाल ते कदी तीजे नाल आड़ा लगा ही रहिंदा ओ अत दर्जे दी तीट ते मुफट सी ओस दी लडाई दा कोई ना कोई काण हर विले शुरू ही रहिंदा सी इस तरा सडी लूसी दिखाई देंदी जिमें हर सामने आउन वाले नू कच्यां हिच्चा बजाएगी ओ चारूदियां तीलियां जमीन ते कडी सी जान दी ते नालो नाल बुर बढ़ा ही जान दी जाने कैसी अंधी ओरते हैं कचरा फैंकर गले डक धेर लगा देती हैं भाड में जाएं सारे दिन ही नौकर थोड़ी हूँ बच्चों को जगा जगा बिठा देती हैं खस्मानू खाणी किड़ी फिट गई है रंडिये जबान खिच लओंगी जे मुड़के मेरे न्यानयानू नौलया सरदार तुम्हें दिखाई नहीं देता तमाम कचरा बखेर दिया तुमने दरोगा देखेगा तो हुमारी कान इंट लेगा ओ बड़ी भूलू ही बेहन माफ करना परदेशी हूँ ख्याल नहीं रहा फिर ऐसी भूल नहीं करूंगा तुम रहने दो सरदार मैं उठाई लेती हूँ दादा भीतर का कूड़ा हो तो बाहर फैंक दो मैं ले जाओं नहीं है यह क्या लिखते हो दादा ऐसा ही कुछ लिखता हूँ ले रहने दो दादा नहीं लूंगी अरे तो क्या तुमें रुपईया चाहिए इतने से काम के लिए क्यों नहीं लेती कर लो तुमने कल मुझे बेहन जो कहा था जरा भीतर आजा कर लो तुम भीग रही हो अरे थोड़ी देर के लिए शत के नीचे जा पगली बारिश कम हो जाए तो चली जाना पर वहां तो तुम रोटी बनाते हो कहां की रहने वाली हो कलो बंगाल की अरे तुम लोग इतनी दूर चले आए उदर तुमें काम नहीं मिलता था क्या भगवान की इच्छा है दादा जहां पर रोजी बनी वहीं पर जाना होता है तुम कहां रहते हो दादा अमरत सर में यहां कितने दिन ठहरोगे ठहरना तो कुछ जादा दिन है पर इस मकान से शायद कल ही चला जाओंगा क्यों? यहां पर शोर बहुत रहता है लिखने में तकलीफ होती है यह तुम क्या लिखा करते हो दादा? किताब बैं लिखता हूँ पर किताब के हर्फ तो और तरह के होते हैं छोटे-छोटे, साफ-साफ यह भी वैसे ही बन जाएंगे? मशीन में डालने से? हाँ मेरा मामू कहत रहा कि एक मशीन होती है जिसमें किताब छापी जाती है उसी में यह भी छापी जाएगी? अमबरसर में ऐसी मशीन है और कागज भी उसी मशीन में बन जाता है हाँ, सब उसी में बन जाता है ऐसी मशीन? अच्छा कर लो, एक बात बताओ, तुम पढ़ना जानती हो नहीं दादा, हम लोग नहीं पढ़ा करते मेरा एक्ठो चचेरा भाई रहा, उसने अंग्रेजी पढ़ी थी और फिर वो क्रिस्टन मन गया अच्छा दादा, बताओ, अंबर सर में भी पानी पढ़ता है हाँ, तीन लड़के, और लड़की? लड़की कोई नहीं हम, तब तो तुम भागवान हो दादा अरे, इसमें भाग की क्या बात रही? अरे दादा, लड़की जिसे घर में ना हो, वो भागवान तो होगा ही मेरी चार्ठो बहने हैं, और भाई एक भी नहीं है माबाब बिचारे, हर वकत, अच्छा दादा, पानी थम गया, अब जाओंगी बहुत काम करना है कल हम चले जाएंगे कलो राणी चले जाएंगे दादा, इत्ती जल्दी, क्यों जा रहे हो दादा? अरे, जल्दी कहां? एक महिने के करीब तो हो गया कलो फिर काब आओगे? भगवान ने चाहा, तो दूसरे साल जरा इधर आना कलो, अपने दादा को नराज करोगी मुझे देर हो गई दादा, ये मैं थोड़े से आम लाई हूँ अपनी भावज के लिए, इन्हें तो लोगे न दादा? क्यों नहीं? अपनी कसम, मैंने इनको चुआ तक नहीं है अरे क्यों नहीं लोंगा राणी? अगर तुम ये ना लाती, तो मैं तुम पर बहुत नराज होता तुम कितनी अच्छी हो दादा, मुझे तो बड़ा फिकर था जाने दादा, मेरे हाथ के ये आम लेंगे भी की नहीं लेंगे अच्छा कर लो बहन, हम फिर मिलेंगे